नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका इस बहुत ही छोटे से वीडियो में। हम जानेंगे पांच कंपनियों के क्वार्टर फोर के रिजल्ट। तो सबसे पहली है Mahindra Lifespace Developers Limited, number दो है INDIAN HOTEL COMPANY LIMITED, number तीन है HATSUN AGRO PRODUCT LIMITED, number चार है 5 PAISA CAPITAL LIMITED, number पाँच है SANGINITA CHEMICALS LIMITED। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करें SANGINITA CHEMICALS LIMITED की, तो इसके प्रॉफिट की अगर आप देखोगे इस फाइनेंशियल ईयर में इस कंपनी ने लगभग अड़तीस करोड़ रुपए कमाए हैं और जस्ट क्वार्टर थ्री के अंदर बावन करोड़ थे, मतलब पच्चीस परसेंट की गिरावट। अब की बार profit minus point forty eight है, पिछली बार माइनस पॉइंट नाइनटीन था, तो अब की बार नाइन्टी था, सॉरी। तो अब की बार प्रॉफिट है वो, सॉरी, अब की बार जो घाटा है कंपनी को वो कम हुआ है पिछली बार की तुलना में, और ईपीएस अब की बार माइनस पॉइंट ट्वेंटी एट है, जो पिछली बार माइनस पॉइंट फिफ्टी टू था। तो अब की बार ईपीएस भी कंपनी का सुधरा है लेकिन नेगेटिव में है। बात करें अब की बार क्वार्टर फोर की और पिछले साल के क्वार्टर फोर की सेम टाइम पे, तो अब की बार अड़तीस करोड़, पिछली बार तिरपन करोड़ कमाए थे। अब की बार जो घाटा है माइनस पॉइंट फोर्टी एट है और पिछली बार था minus point eleven seven six, यानी कि कंपनी का घाटा बढ़ा है पिछली बार की तुलना में और ईपीएस भी बढ़ा है। नंबर तीन, ईयर टू ईयर कंपैरिजन अगर आप देखोगे तो कंपनी की टोटल इनकम अब की बार वन नाइन्टी एट करोड़ है, पिछली बार वन सिक्सटी फाइव। तो कंपनी की इनकम बढ़ी है, लेकिन जो कंपनी का पूरे फाइनेंशियल ईयर में जो कमाई हुई है वो है पॉइंट थर्टी फोर, चौंतीस लाख, और पिछली बार थी छिहत्तर लाख, यानी कि कंपनी को जो नुकसान हुआ है compare to previous financial year, यहाँ पे कंपनी की परफॉर्मेंस कोई खास नहीं रही है। उसके बाद नंबर दो कंपनी की बात करें तो नंबर दो है यहाँ पे महिंद्रा लाइफ स्पेस कंपनी ने दो रुपये का डिविडेंड भी दिया है पर शेयर। अब बात करें रिजल्ट की, तो कंपनी की जो टोटल इनकम है दोस्तों वो है एक सौ पचपन करोड़ इस क्वार्टर के अंदर, प्रॉफिट एक सौ छत्तीस करोड़ और ईपीएस है एट पॉइंट एट एट। पिछले क्वार्टर में यहाँ कंपनी की इनकम थी तैंतीस करोड़, प्रॉफिट था पच्चीस करोड़ और ईपीएस था वन पॉइंट सिक्स वन, यानी कि यहाँ पे लगभग नेट इनकम में साढ़े तीन सौ परसेंट से ज़्यादा, नेट प्रॉफिट में साढ़े चार सौ परसेंट और ईपीएस में चार सौ परसेंट, साढ़े चार सौ परसेंट की यहाँ पे तेज़ी देखने को मिली है। बात करें यहाँ पे अब की बार का क्वार्टर फोर और पिछले साल का क्वार्टर फोर, तो ये क्वार्टर फोर में कंपनी ने एक सौ पचपन करोड़ कमाए, पिछली बार मात्र अट्ठावन करोड़ थे, यानी एक सौ छियासठ परसेंट की तेज़ी यहाँ पे देखने को मिली है। उसके बाद अब की बार कंपनी का नेट प्रॉफिट एक सौ छत्तीस पॉइंट बयासी करोड़ है, पिछली बार कंपनी का प्रॉफिट माइनस में था, तो लगभग छह सौ परसेंट की तेज़ी यहाँ कंपनी के प्रॉफिट में आपको देखने को मिली है। नंबर तीन अगर आप देखोगे ईपीएस, तो ईपीएस कंपनी का आपकी बार एट पॉइंट एट एट है, पिछली बार माइनस में था, तो लगभग फाइव नाइन्टी थ्री परसेंट तेज़ी यहाँ पे देखने को मिली। तो शानदार रिजल्ट आए हैं कंपनी के। अब बात करें ईयर टू ईयर कंपेरिजन, तो ईयर टू ईयर कंपेरिजन में अगर आप देखोगे कंपनी की जो टोटल इनकम हुई है अब की बार चार सौ आठ करोड़, पिछली बार मात्र एक सौ सत्तासी करोड़ थी, यानी कि एक सौ सत्रह परसेंट की तेज़ी। अब की बार नेट प्रॉफिट कंपनी का एक सौ चौवन करोड़ है, पिछली बार माइनस में था, तीन सौ पंद्रह परसेंट की तेज़ी। ईपीएस अब की बार टेन पॉइंट फोर थ्री है, पिछली बार माइनस में था, मतलब तीन सौ चौबीस परसेंट की तेज़ी यहाँ पे देखने को मिली है।
उसके बाद यहाँ पे बात करें फाइव पैसा डॉट कॉम की तो फाइव पैसा की भी यहाँ पे कंपनी के रिजल्ट आए हैं। सबसे पहले बात करें अब की बार कंपनी ने कितने कमाए, 88 करोड़, पिछले क्वार्टर में कमाए थे 80 करोड़। अब की बार प्रॉफिट है 4 करोड़, पिछले क्वार्टर में था चौहत्तर लाख के आसपास। और अब की बार ईपीएस है डेढ़ रुपया, पिछली बार था 25 पैसे, यानी कि इन नेट इनकम में 10% तेज़ी, प्रॉफिट में 492% तेज़ी और ईपीएस में 500% की तेज़ी आपको देखने को मिली है। तो शानदार रिजल्ट यहाँ भी कंपनी ने दिए हैं पिछले क्वार्टर की तुलना में। अब बात करें अब की बार का क्वार्टर फोर और पिछले साल यानी 2021 का क्वार्टर फोर, तो अब की बार अट्ठासी करोड़ कंपनी ने कमाए, पिछली बार उनचास करोड़ कमाए थे, यानी कि छिहत्तर परसेंट की तेज़ी। अब की बार कंपनी ने 4 करोड़ का प्रॉफिट बनाया, पिछली बार यहाँ पे कंपनी ने पाँच करोड़ पिचासी लाख का प्रॉफिट बनाया था, यानी चौबीस परसेंट की गिरावट प्रॉफिट में और अड़तीस परसेंट की गिरावट यहाँ पे ईपीएस में दर्ज की गई है। अब बात करें यहाँ पे ईयर टू ईयर कंपेरिजन, तो ईयर टू ईयर कंपेरिजन में आप देखोगे 297 करोड़ कंपनी ने अब की बार कमाए टोटल, और पिछले फाइनेंशियल ईयर में 194 कमाए थे, यानी तिरपन परसेंट की टोटल इनकम यहाँ पे बढ़ी है। नेट प्रॉफिट अब की बार 13 करोड़ है, पिछली बार 14 करोड़ था, यानी कि साढ़े छः परसेंट की गिरावट। ईपीएस चार पॉइंट पाँच आठ, सॉरी छः आठ, और पिछली बार था पाँच पॉइंट सात तीन, तो यानी कि ईपीएस में भी अठारह परसेंट की गिरावट। तो ओवरऑल देखोगे कंपनी की जो रिजल्ट है वो काफ़ी सही है, थोड़ा बहुत यहाँ पे ऊपर नीचे हुआ है, उससे ज़्यादा यहाँ पे कोई कंपनी को खास नुकसान नहीं हुआ है। नेक्स्ट कंपनी की बात करें हडसन एग्रो प्रोडक्ट लिमिटेड, तो कंपनी ने अब की बार कमाए सोलह सौ सत्ताईस करोड़ रुपए, पिछली बार कमाए थे पंद्रह सौ अस्सी, यानी कि तीन परसेंट की तेज़ी। अब की बार प्रॉफिट पच्चीस करोड़, पिछली बार सैंतालीस करोड़, यानी सैंतालीस परसेंट की गिरावट। अब की बार E P S one point one seven, पिछली बार था टू पॉइंट टू टू, यानी ईपीएस भी घटा है। तो क्वार्टर थ्री की तुलना में रिजल्ट इतने खास नहीं रहे। अब यहाँ पे बात करें क्वार्टर फोर दो हज़ार इक्कीस का और अब की बार जो रिजल्ट है, तो उसकी तुलना में टोटल इनकम चार परसेंट बढ़ी है। प्रॉफिट पिछली बार पच्चीस करोड़ था, सॉरी सत्तावन करोड़ था, अब की बार पच्चीस करोड़ रह गया, पचपन परसेंट की गिरावट। और यहाँ ईपीएस में पचपन परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिली है। उसके बाद बात करें year to year comparison, year to year comparison में आपकी बार कंपनी ने कमाए छः हज़ार तीन सौ अस्सी करोड़, पिछली बार फाइनेंशियल ईयर में कमाए थे ट्रिपल फाइव सेवन करोड़, यानी चौदह परसेंट की तेज़ी। नेट प्रॉफिट में है ग्यारह बारह परसेंट की तेज़ी और ईपीएस में भी साढ़े ग्यारह परसेंट की, सॉरी नेट प्रॉफिट और ईपीएस में साढ़े ग्यारह परसेंट की आपको गिरावट देखने को मिली है। तो यहाँ पर भी हम कह सकते हैं कि कंपनी के रिजल्ट को इतने ज़्यादा खास नहीं रहे हैं। नेक्स्ट अगर बात करें इंडियन होटल की, तो इंडियन होटल की भी यहाँ पे इनकम आ गई है। टोटल इनकम कंपनी ने कमाई नौ सौ चौवन करोड़, पिछले क्वार्टर में थी ग्यारह सौ तैंतीस करोड़, यानी कि पंद्रह पॉइंट अस्सी परसेंट की गिरावट। अब की बार अगर आप देखोगे कंपनी का नेट प्रॉफिट है वो है सेवेंटी फोर करोड़, पिछली बार था सेवेंटी सिक्स करोड़, यानी कि two point three nine percent की गिरावट। E P S point fifty six था, अब की बार पॉइंट सॉरी, अब की बार पॉइंट फिफ्टी सिक्स है, पिछली बार पॉइंट सिक्सटी वन था, तो ईपीएस में भी मामूली सी गिरावट। तो यहाँ पे कंपनी के रिजल्ट एवरेज रहे हैं, कोई ज़्यादा यहाँ पे नुकसान नहीं हुआ है कंपेयर टू प्रीवियस क्वार्टर। अब बात करें क्वार्टर फोर की और पिछले साल के क्वार्टर फोर की, तो अब की बार नौ सौ चौवन करोड़, पिछली बार छः सौ छब्बीस करोड़, यानी कि बावन बावन परसेंट की तेज़ी। पिछली बार यहाँ पे कंपनी को नुकसान था इक्यावन करोड़ का, लेकिन अब की बार चौहत्तर करोड़ का फ़ायदा है, यानी एक सौ इक्यासी परसेंट की तेज़ी। ईपीएस पिछली बार माइनस में था, अब की बार प्लस में एक सौ पिचहत्तर परसेंट की तेज़ी। तो अगर हम बात करें पिछले साल के क्वार्टर फोर की तुलना में रिजल्ट काफ़ी शानदार दिए है, क्योंकि कोविड के कारण पिछली बार यहाँ पे कंपनी को नुकसान हुआ था। अब बात करें फाइनेंशियल ईयर कंपैरिजन, तो इस फाइनेंशियल ईयर में कंपनी ने टोटल कमाए बत्तीस सौ ग्यारह करोड़ रुपए और पिछले फाइनेंशियल ईयर में कमाए थे सत्रह सौ उनचालीस करोड़ रुपए, यानी 84 परसेंट की तेज़ी आपको देखने को मिली है। अब की बार कंपनी का टोटल घाटा है दो सौ सैंतालीस करोड़, पिछली बार था सात सौ बीस करोड़, यानी कि कंपनी थोड़ा घाटा से उभरी है। और ईपीएस की बात करें, अब की बार है one point nine seven minus में, पिछली बार था माइनस फाइव पॉइंट एट सेवन, तो ईपीएस भी कंपनी का सुधरा है। तो ओवरऑल हम करें देखें, इतना कोई खास कंपनी का रिजल्ट यहाँ पे नहीं देखने को मिला है। कोविड इम्पैक्ट के बाद यहाँ कंपनी की जितनी भी होटल इंडस्ट्री है वो काफ़ी इफेक्ट हुई है और उसका इफेक्ट इस कंपनी में भी आपको पड़ता हुआ दिखाई दिया है। तो ये पांचों कंपनी के रिजल्ट थे, आप देख सकते हैं, क्योंकि नॉर्मल रिजल्ट के बाद कोई भी स्टॉक में आपको अच्छा खासा अप एंड डाउन देखने को मिलता है रिजल्ट के हिसाब से, तो आप इस स्टॉक को ट्रैक कर सकते हैं। Thank you, keep supporting.